बीजेपी वाद है आपका, राष्ट्रवाद नहीं है। जवाब दीजिए छोटा सा, उसके बाद मैं आ रही हूं आप दोनों के पास फौरन।
देखिए, इन्होंने जोशो जुनून में बोला छह तेजस खरीद के, तेजस इंडिजिनस है भाई, तेजस खरीदा नहीं गया है, तेजस बनाया गया है भारत के द्वारा, वो स्वनिर्मित है देश में।
दो हजार उन्नीस सौ चौरानवे का प्रोजेक्ट है, उन्नीस सौ चौरानवे का प्रोजेक्ट है तेजस, उन्नीस सौ चौरानवे का
अब दूसरी बात हम कहते हैं, चलिए इन्होंने कहा
अनुमा जी
प्रोजेक्ट है।
2004 से 14 के बीच की एक, 2000 से 4 से 14 के बीच में कोई खरीद नहीं हुई।
प्लीज एक एक करके, आपके बीच में नहीं।
और यह बात सही है कि राफेल का फाइनलाइजेशन इनके जमाने में हो गया था और रक्षा मंत्री ने दोबारा कह दिया कि प्रोसेस को फिर से कर लिया जाए एक्सेप्ट करने के बाद, इसलिए इतनी देर लगी। और जो इन्होंने बात कही, हम तो सिर्फ ईमानदारी से एक बात कहना चाहते हैं, ये बताएं इनके जमाने में एलसीए प्रोजेक्ट शुरू हुआ था, कितने साल लगे थे उसको होने में, बताएं। और अगर इतना एयरफोर्स की बात तो ये भी बताना चाहता हूं, कहेंगे पुरानी बात थी, 47 में चाइना के पास एयरफोर्स नहीं थी, हमारे पास थी 32 से। अगर हमने एयरफोर्स का यूज किया होता तो बासठ का दौर कुछ और होता, मगर अफसोस हमने कहा खिलौने बनाएंगे, शांति के मसीहा बनेंगे, इस कारण से यह स्थिति हुई। अगर एयरफोर्स की जो ताकत थी वो हमारी बिल्कुल अलग।
ठीक है, इस पर एक छोटा सा जवाब जिसके बाद मैं मेहमानों के पास।
अंधेरे से डरे हुए लोग, खौफ से भरे हुए लोग, करते हैं सरहदों की बातें, ये घर में घुसे हुए लोग। बस आपने छोटा सा कहा तो, तो छोटी बात कर दी, बड़ी बात भी करना चाहती हूं
ठीक है, ठीक है, मैं
देखो घर में कौन घुसा हुआ है,
अगर आप इजाजत दें।
मैं लौटू, मैं लौट, मैं लौट रही हूं आपके पास। हाँ,
घर में कौन घुसा हुआ भाई, मुझे समझ में नहीं आया।
आप लोग घर में घुसे हुए लोग हैं और आप ये बताना चाहते हैं कि आप राष्ट्रवाद की बात करते हैं, राफेल की बात कर रहे थे, आप राफेल की बात कर रहे थे।
हाँ बता रहा हूं, डरे हुए जानते क्या होता है।
आप सुन लीजिए कि इस सरकार ने पिछले आठ सालों में, नौ सालों में सिर्फ छत्तीस और छह जहाज खरीदे हैं, जबकि पहले हमारा रिकॉर्ड रहा है हम पच्चीस साल
चलिए
लेकिन अनुमा जी, जनता ने क्यों नहीं विश्वास किया राहुल गांधी पर?
पच्चीस जहाज।
वो तो चौकीदार चोर है तक का नारा दे रहे थे इसी राफेल पर 2019 में, मुंह की खानी पड़ी, क्यों?
छानबीन कहां हुई है? छानबीन करवाइए, सच में छानबीन करवाइए, किसी बंधे हुए क्लोज्ड एनवेलप में उसकी रिपोर्ट नहीं आना चाहिए, ये बहुत जरूरी है।
एक लाइन में कह दूं, एक लाइन, एक लाइन।
एक लाइन में सिर्फ
इन्होंने सिर्फ ये कहा तो डरा हुआ क्या होता है, इनके जमाने की बात करूं, अपने नहीं। चीन छीन देश का गुलाब ले गया, नेहरू जी चीन के सदमे में गए, और ताशकंद में वतन का लाल सो गया, और ये सुलह की शक्ल को संवारते रहे, जीतने के बाद बाजी हारते रहे। ये होता है।
जवाब दीजिए। देखिए, मामला बहुत पीछे तक पहुंच गया है, लेकिन मैं वापस आज के दौर पे लाना चाह रही हूं। आ, क्या ये हमेशा कहते हैं हर बजट सत्र के कोई भी संसद के सत्र के पहले कुछ ना कुछ, कभी पेगासस की रिपोर्ट आती है, कभी बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री आती है, कभी हिंडनबर्ग की रिपोर्ट, और विपक्ष उसको लपक लेता है एट द कॉस्ट ऑफ कुछ ना कुछ उथल पुथल देश के अंदर हो। हमने देखा कि बाजार में किस तरह का ब्लड बाथ हुआ।
देखिए, उथल पुथल के तो ये नायक हैं। अगर बीबीसी ने 2002 दंगे की बात की है तो ऐसा हुआ नहीं है क्या? नंबर एक। और वो एक डॉक्यूमेंट्री है, उस डॉक्यूमेंट्री से पूरे भारतवर्ष में भाजपा ये प्रचार करे कि इस डॉक्यूमेंट्री से राष्ट्रवाद खतरे में है, हिंदुस्तान का अस्तित्व खतरे में है, संविधान खतरे में है, तो ये तो इनका अपना ये तो दिखाता है कि चोर के दाढ़ी में तिनका है। नंबर एक। नंबर दो, जिस अडानी की बात करते हैं, इस देश में बच्चा बच्चा जानता है कि अडानी और मोदी जी का क्या दोस्ती का क्या स्तर है? अगर मोदी अदानी जी पर कोई सवाल उठाया है और कोई साधारण नहीं है, जैसे रिसर्च करके आप शो करते हैं वैसे ही रिसर्च करके वो भी रिपोर्ट लाते हैं, उस रिपोर्ट का जवाब भी उन्होंने दिया। इतना इतना कमजोर अगर रिपोर्ट होता तो उनको जवाब नहीं देना चाहिए था एक 413 पेज में। और जवाब में जब सवाल हुए तो बोले कि ये देश पर हमला है। अगर कोई व्यक्ति व्यापारी पे अगर कोई सवाल उठाता है और वो भी सवाल एकदम फोकस्ड है, क्वेश्चन के फॉर्म में है कि आपने फ्रॉड किया है, आपने मैनिपुलेशन किया है, वो देश के अस्तित्व से कैसे आता है उसमें? सवाल यहाँ पे है, सवाल यहाँ पे है।
ठीक है अजय आलोक जी, शेयर्स के मैनिपुलेशन का आरोप कि मॉरिशस में कंपनीज बनाकर आपने अपने ही शेयर्स को इन्फ्लेट किया, ये सब देश पर हमला कैसे हो जाता है? अगर अडानी के खिलाफ रिपोर्ट आई है देश पर हमला, अगर आज सोरोस बोल रहे हैं तो वो देश पर हमला। जब जब बीजेपी और सरकार घिरती है तो उसको देश पर हमला बता देती है।
देखिए, मुझे नहीं लगता कि बीजेपी ने कभी कहा कि अडानी पे हमला देश पे हमला, ये अडानी ग्रुप ने जवाब दिया था। लेकिन मुझे ये बताइए अंजना जी, और आप लोग भी बताइए, सब स्टूडेंट्स हैं, हमारे देश के रेगुलेटर्स से भी ये सब गधे हैं क्या? कोई पब्लिक लिस्टेड हो गया कंपनी 96 में, आज चल रहा है 2023, कितने साल हो गए? 27 साल पहले पब्लिक लिस्टिंग कंपनी हो चुकी है, उसके आठ आठ कंपनी शेयर में लिस्टेड हैं, और वो घोटाला कर रहा है, इन्फ्लेशन कर रहा है, उसको कांग्रेस में भी उतनी मदद मिल रही है, मोदी जी भी उतनी ही मदद कर रहे हैं। पता नहीं देश कैसे चल रहा है, क्या नैरेटिव है ये? और एक कंपनी के कारण पूरे देश की इकोनॉमी का भट्टा बैठ जाएगा। मतलब हमारे देश की अर्थव्यवस्था इतनी कमजोर है कि अडानी के शेयर लड़खड़ाएंगे तो देश बैठ जाएगा। ये नैरेटिव पे देश का कोई भी आदमी यकीन करेगा नहीं करेगा। मैं पहले दिन से अडानी के लिए कह रहा हूं कि अडानी जैसी स्टोरी इस देश के हर प्रदेश में हो तो देश की इकोनॉमिक तकदीर बदल जाएगी। बेरोजगारी और की बात करते हैं लोग, इस देश की 140 करोड़ आबादी, सबको सरकारी नौकरी मिल जाए संभव है क्या? बेरोजगारी, अगर हमारा
अंजना।
अरे
इंडस्ट्रियल क्लाइमेट देश का अगर डिस्ट्रॉय होता है तो इससे सबसे बड़ा नुकसान किसको है, देश को है या किसी और को है?
हम्म।
समस्या है कि अपनी राजनीतिक रोटी सेकने के लिए अगर आप इंडस्ट्रियल क्लाइमेट को राजनीतिक चश्मे में उतारने लगेंगे तब तो बड़ा दिक्कत हो जाएगा।